हो सकता है सुनने में आपको बुरा लगे, हो सकता है कुछ लोग इसे जानकर थोड़ा विचलित भी हो जाएं। ये भी हो सकता है कि कई लोगों के लिए आंकड़ा दुनिया के किसी भी अन्य आंकड़े की तरह हो, जैसे कि आज सेंसेक्स कितना उठा या फलाना बल्लेबाज ने आज कितने रन पीटे। क्या आप जानते हैं कि भारत की प्रत्येक 155 मिनट पर 16 से कम उम्र के एक बच्चे और प्रत्येक 13 घंटे पर 10 से कम उम्र के एक बच्चे का बलात्कार होता है? जी हां, उसी देश में जहां दुर्गा, लक्ष्मी और सरस्वती का वास है, उसी देश में जहां बेटी बचाओ एक मुहिम की तरह चलाई जाती है। जी हां, उसी नवरात्रि, दुर्गा पूजा और रक्षाबंधन वाले देश में जहां 10 प्रतिशत लड़कियों को जहां 10 से 14 वर्ष से कम उम्र में यौन दुर्व्यवहार का सामना करना पड़ा, वहीं 30 प्रतिशत ने 15 से 19 वर्ष के दौरान यौन दुर्व्यवहार को सहा है। नमस्कार, मैं नंदिनी एक बार फिर लेकर आई हूं देश अपना मुद्दा अपना। यूनिसेफ द्वारा 2005 से 2013 के बीच किशोरियों पर किए गए अध्ययन के आंकड़े बताते हैं कि भारत की 10 प्रतिशत लड़कियों को जहां 10 से 14 वर्ष से कम उम्र में यौन दुर्व्यवहार का सामना करना पड़ा, तो वहीं 30 प्रतिशत ने 15 से 19 वर्ष के दौरान यौन दुर्व्यवहार को झेला है। 2007 में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा भारत के 13 राज्यों पर किए गए अध्ययन में 21 प्रतिशत लोगों ने बचपन में गंभीर यौन शोषण की बात को स्वीकारा है। ये बातें आज हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि जनवरी 2019 में भोपाल के डीपीएस स्कूल की एक बच्ची की मौत के मामले में नया खुलासा हुआ है। मामले में एम्स ने बच्ची के द्वारा बनाए गए स्केच को एनालाइज कर अपनी रिपोर्ट दी है। दिल्ली एम्स ने अपनी रिपोर्ट में बच्ची के साथ शारीरिक शोषण की बात कही है। ये मामला अपनी तरह का पहला मामला है जहां बच्ची की मौत के ढाई साल के बाद भी मामले का खुलासा नहीं हो सका है और नतीजतन हाईकोर्ट बच्ची की मौत की जांच करने के आदेश सीबीआई को दे चुकी है। आखिर कितना और कैसे उलझा है ये मामला, आइए समझते हैं। बच्ची के पिता के मुताबिक उनकी बेटी आठ साल की थी, वो डीपीएस में तीसरी क्लास में पढ़ती थी। 4 जनवरी 2019 की दोपहर वो स्कूल से बस के माध्यम से घर लौट रही थी। आठ साल की बच्ची अवधपुरी के पास बस से उतरकर मां के साथ स्कूटी पर बैठकर घर आ रही थी कि तभी बेहोश होकर गिर गई। उसे तुरंत अस्पताल ले जाया गया, लेकिन बचाया नहीं जा सका। हमीदिया में उसका पोस्टमार्टम हुआ। मौत का कारण जहरीला पदार्थ खाना बताया गया। विश्वास नहीं हुआ कि उसने जहरीला पदार्थ खाया होगा और इस पर पुलिस को लेकर मुख्यमंत्री तक न्याय की गुहार लगाई गई। पुलिस ने किसी भी तरह का कोई सहयोग नहीं किया और इसके बाद राष्ट्रीय बाल आयोग में मामले की शिकायत की गई। आयोग ने पुलिस से कई बिंदुओं पर जांच करने के लिए कहा, लेकिन पुलिस ने दो साल के बाद भी रिपोर्ट नहीं दी।
तभी बेटी की बनाई एक स्केच पेंटिंग मिली। ये कुछ अजीब सी लग रही थी। इसे बाल आयोग को सौंपा गया और आयोग ने इसे गंभीरता से लिया। स्केच को दिल्ली एम्स में भेज करके एनालाइज कराया गया तो बड़ा खुलासा हुआ और पता चला कि बच्ची का शारीरिक शोषण हुआ है। और अब हाईकोर्ट में याचिका लगाकर पूरे मामले की सीबीआई जांच की मांग की गई है। और अब वक्त इसको समझने का कि आखिर बच्ची के बनाए उस स्केच में ऐसा क्या पाया गया जिसने बच्ची के साथ शारीरिक शोषण की पुष्टि की। दरअसल स्केच में एक छोटी सी बच्ची एक कमरे में पलंग पर लेटी हुई है और एक परी आसमान में उड़ रही है। कमरे की खिड़की से दो हाथ अंदर आ रहे हैं और कमरे में पानी की एक बोतल रखी हुई है। इस बोतल में ये हाथ कुछ मिला रहे हैं और इसके लिए पेंटिंग में ड्रॉप ड्रॉप से नजर आ रहे हैं। मामले में पुलिस की लापरवाही भी सामने आई है। राष्ट्रीय बाल आयोग के अध्यक्ष प्रियंका कानूनगो ने बताया कि उन्होंने स्केच को जांच के लिए दिल्ली एम्स भेजा था, जहां स्पष्ट हुआ कि बच्ची के साथ यौन शोषण जैसी वारदात हुई है। मामले में पुलिस की कई तरह की लापरवाही उजागर हुई। पुलिस ने स्कूल के फुटेज और जहर की रिपोर्ट भेजी नहीं, जिसके खिलाफ शिकायत की गई उसे ही जांच अधिकारी बना दिया गया। दो साल बाद भी पुलिस ने रिपोर्ट आयोग को नहीं दी और पोस्टमार्टम में जहर की पुष्टि हुई तो पुलिस ने उसे जैविक जहर का नाम दिया। पुलिस ने घर की जांच तो कर ली, लेकिन स्कूल के सीसीटीवी फुटेज और पेट में मिले जहर की जांच रिपोर्ट नहीं भेजी। जांच के बिंदु क्या रहे अभी तक पुलिस ये नहीं बता पाई है। दिल्ली एम्स के एनालिसिस को भी जांच में अब तक शामिल नहीं किया गया। पोस्टमार्टम का वीडियो मांगा तो खाली सीडी दी। दूसरी बार वीडियो मांगने पर पेनड्राइव में वीडियो तो दिया, लेकिन वो आधा था, सिर्फ पोस्टमार्टम हाउस से गेट तक ले जाने का। मामले में एसआईटी भी गठित हुई है और मामला फिलहाल हाईकोर्ट में है। मामले में पुलिस की भूमिका के साथ साथ स्कूल प्रशासन पर भी सहयोग न करने का आरोप है, जैसा कि अमूमन होता है। लेकिन इन सब के बीच कुछ सवाल बच्चों के माता-पिता को भी सवालों के घेरे में खड़ा करते हैं। क्या बच्चों को काला धागा पहना देने से, बड़े स्कूल में दाखिला दिला देने से और तमाम सुख सुविधाएं देने में ही माता-पिता की भूमिका पूरी हो जाती है? अबोध, मासूम, दुनियादारी और दुनिया की तमाम बुराइयों से अनजान बच्चे के मन में क्या चल रहा है, ये जानने की जिम्मेदारी आखिर किस पर है? साझा करें अपने विचार, हमें कमेंट करें और जुड़ें हमारे साथ। जय हिंद।